इंडिया में बहुत सारे लोग तलाब में मचली पालन करते हैं और तलाब में मचली पालन करने वाले लोग वीडियो देख रहे हैं तो उनके दिमाग में आ रहा होगा भाया हम तो तलाब में मचली पालन करते हैं दूसरे लोग किस चीज में करते हैं बहुत सारे लोग बायो यूचनल फीसफार्मिंग एंड सिर्टस पर मेरा नाम बभलू सिंग भीहर राजीपूर के रहने वाले। जेके फीसफीड नमबर वन फीसफीड और फीसरीज कंचर। मेरा काम जेके फीसफीड के लिए लोगों को डीलर्सी प्रदान करना है। मेरा बच्चे का काम कॉलकाता नहाटी में होता है। और मेरा मेडिसिन का भी काम है। चाहीज आपका केज कलचर हो, या फिर पौंड कलचर हो। आप किसी भी तरह के कलचर के लिए आप हमसे दाना मंगवा सकते हैं। हमसे मचली के बच्चे मंगवा सकते हैं अगर मचली में किसी तरह का बिमारी लगा हो उसके लिए आप दिये हुए नंबर पे कॉल करके मेडिसीन मंगवा सकते हैं तो जैसा कि हम बात कर रहे थे सुरू में हम आपको बताए अपने इंडिया में बहुत सारे लोग तालाब में ही मचली पालन करते हैं और उनको करना भी चाहिए ऐसा नहीं है कि सिर्फ तालाब हैं में ही मचली पालन हो रहा है अपने देश में बहुत सारे सफल लोग हैं जो केज में कल्चर करके सफल हो रहे हैं बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो RAS सिस्टम से मचली पालन कर रहे हैं लेकिन थोरा सा उनका क्रेज अभी कम हुआ है बहुत सारे लोग बायो फलोक में मचली पालन करते हैं सिमेंट टैंक में भी करते हैं कुछ लोग तो ऐसे हैं जो कुए में मचली पालन करने के लिए भी हमसे सीड के लिए बात करते हैं तो हम आपको बताना चाहते हैं कि कौन सा फार्मिंग आप करते हैं और किस तरह से करते हैं किसमें आपको लाव होने वाला है बहुत सारे लोग हमसे बच्चे के लिए बोलते हैं और पुछते हैं सलाह लेते हैं क्या हम अपने च्छत पे एक टंकी बनवा करके मचली पालन कर सकते हैं बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो पानी का जो टंकी होता है सिंटेक्स वाला उसमें भी चाहते हैं कि हम मचली का पालन कर ले वो ऐसे लोगों से हम बताना चाहेंगे कि मचली पालन जितना आसान आप समझ रहे हैं उस तरह का आसान चीज है नहीं जो लोग भी कमर्सियल पॉइंटों भी उसे मचली पालन करना चाहते हैं इस बेवसाय में कुछ कमाना चाहते हैं तो उनके लिए सबसे बहतरिन तरीका मिट्टी वाली तालाब में मचली पालन करना होता है कारण होता है कि आपको इसमें खर्च कम लगता है चाहे आप पंगास का पालन करते हों यानि 100% फीड पर आप डिपेंड हैं या फिर आप रूपचंदा का पालन करते हैं, या मुरेल का पालन करते हैं, सिंगी का करते हैं, मांगूर का करते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो IMC के साथ साथ सिंगी और मांगूर का पालन कर लेते हैं, तो उनको फीड हो गयरा देने से मतलब होता नहीं है, वो तो हसी करते हैं बहुत सारे लोग ऐसे ही हैं जो अपने तालाब में सिर्फ बच्चे डालते हैं और प्रोडक्शन जितना छोटा मचली हो पाता है भगवान वहरों से अपने प्रोडक्शन ले करके संतुष्ट हो जाते हैं तो वैसे लोगों के लिए हम नहीं जो जो पैसा कमाना चाहते हैं इस वेंब्वसाय में उनके लिए हम बताना चाहेंगे मताना है । ट्रंजेक्शन जलुदी जलुदी होता है लेकिन लागत आपको जाता लगाना परता है तो बहुत सारे लोग तो आरे सीस्टमालए फिलियूर Eigen क cursory हो रहे हैं और जहां तक हम बात करें कि cement tank बना करके तो वह लोग भी असफल हो रहे हैं हम इसका advice नहीं देंगे कि आप हम बहुत सारे लोह का call आता है कि cement tank में जैसा कि हम बताये आपको तो cement tank में मचली पालने का सला हम नहीं देंगे उसमें आप नुक्सान में चले जाएंगे और cage culture वाले कर रहे हैं लेकिन उनसे हम ये कहना चाहेंगे बहुत सारे लोग cage में IMC का पालन कर लेते हैं पंगास का तो पालन हो जा रहा है ठीक ठाक हो जा रहा है प्रोडक्सन निकल जा रहा है लेकिन IMC का पालन आप cage culture में नहीं करेंगे आप RAS सिस्टम में नहीं करेंगे बहुत सारे लोग गलती से और YouTube पर वीडियो देख करके IMC भी अपने RAS सिस्टम में डाल लेते हैं तो वे नुक्सान का सामना उनको करना पड़ता है ग्रोथ आ नहीं पाता है IMC का जबा पालन करते है या फिर यूँ समझ लें कि किसी भी तरह का मचली पालन करते है तो आपको pond culture ही करना पड़ता है मचलियां जो natural भोजन होता है मचलियों का किसी जमाने में सिर्फ मचलियां natural feed खा करके ही जो प्रकर्ति के द्वारा प्रदत भोजन होता था ताला में स्वता जो भोजन मिलता था उस तरह का भोजन करके ग्रोथ करती थी मचलियां आज भी करती हैं लेकिन चुकि हम high density में मचलियों को पालते हैं अपने ताला में तो हमको भोजन देना पड़ता है और जैसा कि हम बताएं आज भी 85% ऐसे लोग हैं जो अपने मचलियों को भोजन देते नहीं हैं बाहर से नहीं दे पाते हैं हम homemade feed के बारे में ही बात कर रहे हैं हम commercial feed के बारे में नहीं commercial feed तो लगभग 40% लोग ऐसे हैं उसमें से भी जो लोग खास करके पंगास औरूख चंदा का पालन करते हैं मुडेल का पालन करते हैं वे लोग ही अपने मचलियों को जेके फीस फीड या कोई दूसरा फीस फीड खिलाते हैं अगर IMC वाले भी जेके फीस फीड खिलाने लगे तो transaction उनका भी बरेगा growth जल्दी आएगा हाँ बहुत सारे लोगों को यह पता नहीं है क कि IMC में जो उपरी लेर की मचलियां हैं जैसे कतला जिसको भाकूर के नाम से आप जानते हैं सिल्वर कार्प या फिर आपका बीगेड ये तीन मचली आपकी commercial फीड नहीं खापाती हैं तो इसके लिए तलाम में आपको natural फीड डालना परेगा जिसे आपके तलाम में natural तरीक से भी प्लेंग्टन का निर्मान होते रहे और artificial तरीके से प्लेंग्टन का निर्मान करने का मतलब है कि आप हमारे कंपनी का एक प्लेंग्टल पाउडर भी आता है ये पांच के जी का बैक सतरह सो रूपे में हम कहीं भी अपने देश के किसी भी कुने से आप कोल करते हैं व उसमें East Powder आपको एकदम से मिलाना ही परेगा आपको Mineral Mixer उसमें मिलाना ही परेगा महीने में एक बार तलाब में कम से कम महीने में एक बार Providex का प्रयोग करना ही परेगा इन सारे बिंदूओं पर आप 100% ध्यान देंगे तो आपका Pond Culture ही सफल होगा नहीं तो यहीं होगा दिए हुए नमबर पे अगर आपको मेड़ी सी चाहिए होगा जो स्क्रिन पर नमबर दिखाई दे रहा है बच्चे चाहिए होगे या फिर जेकेफी स्फीड का डिलर सीप या स्वेंग के खिलाने के लिए जेकेफी स्फीड चाहिए होगा तो कॉल करिएगा बहुत बहुत देने